कि कि हैं कि कैसे हाल हैं मैं बढ़िया पड़ाइ चल रहे हैं कि आपने डूमांड की थी कि नॉमन्क्लेचर पर एक वीडियो होना चाहिए तो बच्चों खुस हो जाए हे नॉमन्क्लेचर पर वैं आपके लिए वीडियो लेके के आया हूं और जो मैं नोमनक्लेचर आपको बताने वाला हूं कैसे से आपका कोई भी नोर्वन क्लेचर रिएटेट कॉस्टन नहीं जूटेगा कनफर्म है तो बड़े धान से वीडियो देखिए और पूरा वीडियो देखिए तो शुरू करते हैं नौमनक्लेचर नॉमन क्लेचर को बोलते हैं नाम करणपज़ती हम किसी कारवन कंपाउंड का नाम कैसे रखते हैं तो नाम रखने लिए पहले कुछ बेसिक जान लेते हैं तो बेसिक यह है किसी भी कारवन कंपाउंड में जो नाम रखे जाते हैं वो कारवन की संख्या के अनुसार रखे जाते हैं और फंक्शनल गुर्प के अनुसार रखे जाते हैं तो सबसे पहले कारवन की संख्या के आधर पर कैसे नाम होते हैं जैसे नाम के दो भाव होते हैं एक होता है प्रफिक्स और एक होता है सब्फिक्स प्रफिक्स फस्ट हाफ होता है और ये सेटेंड हाफ ठीक है अब कारवन की संथ्या के अमसार कैसे रखेंगे आप ये समझे जैसे अगर एक कारवन है किसी कारवन कंपाउंड में तो उसका प्रफिक्स प्रफिक्स क्या होगा मिठ अगर दो कारवन है तो उसका प्रफिक्स होगा इत ती कारवन है तो उसका प्रफिक्स होगा प्रोग चार कारवन है तो उसका प्रफिक्स होगा व्यूट पांच कारवन है तो उसका प्रफिक्स होगा पैंड शे कारवन है तो उसका perfect होगा hex 7 carbon है तो hex 8 carbon है तो होगा off 9 carbon है तो होगा non 10 carbon है तो होगा deck 11 carbon है तो होगा undack 12 carbon है तो do deck 13 carbon है ट्राइड है इस तरहे इसके नाम होते हैं लेकिन 10 तक carbon compound में 10 तक के नाम पर यहां तक आपकी 10 भी हो जाएगी और 12 भी हो जाएगी और even BSC भी कर जाओगे यहां तक तो कारण की यह संध्या के अनुसार इतना तो आपको पता होना चाहिए ठीक है अब नॉमनक्लेचर में दूसरी चीज क्या आती है सफिक्स की इसे एरेज का यह सफिक्स में क्या आता है अगर सिंगल पॉंड है तो एन लगेगा दबल बॉंड है तो एन लगेगा त्रिपल बॉंड है तो आइन लगेगा ठीक है? आप नेक्स चलते हैं कुछ फंशनल ग्रूप होते हैं जैसे अगर एलकेन कुरूप है तीन सीरीज आप नपढ़ी है एलकेन सीरीज, एलकेन सीरीज और अलकाइन सीरीज एलकेन सीरीज वो होती है जिनका ये फॉर्मूला होता है CnH2N2 जैसे CnH4 हाइडोजन की संख्या, कार्वन की संख्या के डवन से टू प्लस होगी ठीक है? और एलकेन है तो उसका फॉर्मूला होगा ये कार्वन की संख्या से हाइडोजन की संख्या जैसे डवन होगी जैसे C2H4 एलकाइन है CnH2N-2 इसका फॉर्मूला होता है जैसे C2H2 इसमें सारे की सारे सिंगल गॉन होगे इसमें कार्वन कार्वन के बीचे डवन गॉन होगा तो और इसमें कार्वन कार्वन के बीच में ट्रिफल गॉन होगी तभी उनका नाम रखा जाएगा अगर दूसरे आधर उसके बीच में डबल या ट्रिफल पॉन्डिंग है तो वो उसको नाम में नहीं रखेंगे में चेंगे ठीक है अब बढ़ते हैं कुछ अब उसी के साथ में एक्जामपर में देता जाओंगा फंक्शनल गुरूप जैसे ओ एच इसको बोलते हैं एल्गोहॉल एल्गोहॉल इसका नाम सफिक्स में रखा जाएगा ओल जैसे एल्गोहॉल मिथनॉल इथनॉल प्रोपनॉल ब्यूटनॉल तो जो भी एल्गोहॉल होगा उसमें और हैड्रोकारवन में और नाम के लास्ट में आएगा ओल्ग छी एचो इसको बोलेंगे एल्डी हाई इसका इसका स्ट्रेक्चर ऐसे होगा सी डबल पॉन्ट ओ एच इसका है ठीक है और इसके नाम के लास्ट में अगा आएगा एड्डी हाई तीसरा फंक्स्ट्राव दुरूप है की तोन यह इस तरह होगा दोना तरफ कारवन चिल लगी होगी और ऑप्सिजन एक कारवन के साथ अटेच होगा यह क्या है की तोन और इसके नाम के लास्ट में और आएगा ठीक है जैसे एसी तोन इस तरह है नमबर चार आड़ा आपका C COOH यानी कार्वागजालिक ग्रूत कार्वागजालिक ग्रूत यह भी फंक्शनल ग्रूप है कार्वागजालिक ग्रूप इसको एसना स्क्रक्चर आए सल इंगा यासे सल उन देती होगा तो इसके जहां पर यह लगा होगा वहां नाम में आएगा जैसे इस तरह नाम आएंगे कि नैस्ट है आपका कि है लुजन है लुजन हेलुजन में कोंसे आएंगे कि फ्लॉरी už reverse कि ब्रोमीड आयोडी है अगर इनका नाम प्रेफिक्स제가 रखा जाया तो रखेंगे फ्लौोरी प्रव्रो आयड़र है अगर सफिक्स में रखेंगे तो फ्लोराइल, क्लोराइल, ब्रोमाइल, आयोडाइट जैसे CS3CF तो इसको दो परह से बोलेंगे क्लोरोमिधिल या मैथिल क्लोराइल ठीक है? जैसे क्लोरोएथिल या एथिल क्लोराइल ठीक है? इथर, इथर आएगा आपका, आर, ओ, आर, डैस तो यह हो गया इथर, अब इथर में क्या होगा? इसका नाम क्या से होगा? आपका, एलकॉक्सी, एलके, ठीक है? तो जहां कम कार्मांद है, उसके साथ तो लगाएंगे, एलकॉक्सी, और पूरी चेन के साथ, बड़े, जब ज़्यादा कार्मान हैं जिस साएड, उसको पूरा एलके, ठीक है? तो यह कुछ वेंवेंड हो गए, और कुछ रहेगा इस क्लास में, टेंथ किलास में, एलगॉर्ण, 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 एथर, तो मेरे कहल से इतना ही है, आपके टेंथ में, और भी बीच में यहाद आ जाएगा, तो मैं आपको एक्स्ट्रा भी बताऊंगा भी, अब इसकी प्रैक्टिस, प्रैक्टिस कैसे करेंगे? य तो नाम कैसे रखेंगे? जैसे हम नहीं ही रखता, यह देस्ट लगाए है, यह देस्ट में सब क्या है? हाई दो जब लगे है, अब इसका नाम क्या होगा? सबसेपहले कार्वन की संधा देखेंगे, तो यह स्ट्रेट चैन है, तो स्ट्रेट चैन में तो कुछ और एक्स्ट्रा करना ही नहीं है, सिर्फ एक लॉंक चैन एक ही है, तो किसमें कार्वन देखेंगे? कतने हैं? वन टो, ट्री, पॉर, पाई, और फाइव के च्यान बता तो नाम हो जाएगा इन तो पूरा नाम बन गया प्रटेक्स हो गया पैंट और सफिक्स हो गया इन नाम हो गया इसका पैंटें अगर यह है ब्रांच लगी हुई है कहीं तो जो ब्रांच में लगा हुआ कारवंड है उसको बोलते हैं मेठाइल ग्रॉप यानि इसको तो मेठाइल बोलेंगे बैसे एलकाइल एलकाइल ग्रॉप एलकाइल ग्रॉप का फर्मूला होता है CnH2N1 यानि एलकें से एक हाइडोजन कम होता है एलकाइल ग्रॉप जो एक हाइडोजन कम होता है तो एक बोलत फिल जाता है और उसी बोल्ट से वह कारवंड चेन में जुड़ जाता है ठीक है तो अब इसमें एक अलकाइल ग्रॉप लगाएं तो अलकाइल ग्रॉप है तो अब क्या करेंगे तो सबसे पहले देखेंगे सबसे पास आता है तो इदह से देखेंगे 1,2,3,4,5,6,6,6 कारवंड की चेन है तो इदह से आता है 3 नमबर पर और इदह से आता है 1,2,3,4 तो इदह से नहीं करेंगे रूल क्या है जहां फंक्शनल गुरुप सबसे पास से आता हो बोबाली चेल है तो पास यहां से आ रहा है तो नाम कैसे रखेंगे नमबर थरी कारवंड पर कौन सा है एक मिथाई एक कारवंड है मिथ होगा एक कारवंड है इसलिए मिथाई तो थरी मिथाई अब क्या करेंगे पूरी कारवंड चेल का नाम सिक्स है तो है से थ्री मिथाई है से ठीक है यह नाम हो जाएगा और अगर की दो लगे हैं इस पर है तो अब हम यहां से देखेंगे कि यहां से वन तू फरी पर है और इधर से वन तो थरी दोनों तरव से तीसरे नमर करव दो अब इसका नाम रखेंगे अब मिथायल को दो जगे लगें थर्ड पर और फोर्द पर तो नाम लिखेंगे थ्री कॉमा पूर डाई मिथायल को कि दो मिथायल है डाई मिथायल तो त्री पोर क्यों लगा कोंकि तीसरे पर चौथे पर एक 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 मिथायल है तो थ्री पर मिथायल है और पर निपने हो गए डाई दो थ्री पोर डाई मिथायल आउट है यह नाम हो गया है ठीक है यह अगर ऐसे होता है यहां पर यह लगा है यहां पर और लगा है अब नाम कैसे होगा अब जो यहां लिए पहले ठीपल मिथायल है और फोर पर दो है तो क्या करेंगे और फोर फोर डाई अब यह मिथायल होगा जो अब इसको क्या कैसे लेखेंगे सोचों पहुच करो सोचों ठीक है यह देखो नाम कैसे लेखेंगे तो वन टू थी तीन पर आयोगे तो अब इसमें क्या करेंगे कि जिए मिथायल है सारी मिथायल है तो आगे मिज़ें कुछ करना नहीं है तो क्या लेखेंगे ठीक कॉमा फोर कॉमा फोर ट्राइम मिथायल है तो अगे मिथायल है एक टीम पर दो चारप तो अगर थ्री फोर फोर ट्राइम मिथायल तो यहांगे बार देस लाएं थ्री कॉमा फोर कॉमा फोर टैस ट्राइम मिथायल है से ठीक है यह नाम हो जाएगा अब देखो और चेज़ करते हैं अगर यहां लग करते बजाय यहां होता तब क्या होता आउट होता थ्री मिथायल फोर इथायल अब एंद और इ मिथायल इनको अब एल्फाबेटिकल रखेंगे कि जब रखे हों लिखे हों कारण ब्रांच में लगे हों तो उनको अलफाबेटिकल लिखते हैं यह नहीं है कि पहले एम वाला लिख दिया फिर टी वाले यह लेटर से शुग हो नाम लिख दिया तो इनको अलफाबेटिकल लिखेंगे जो पहले आए यह जो लेटर पहले आता है वो नाम सबसे पहले लिखेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे फोर डैस ने थाए थ्री में थाए अब पुरी चेल का नाम है से ठीक है ब्रांच समझ में आ रहे हैंगी और देखते हैं हमने इस चेल लिखेंगे अब हम देखेंगे कि सबसे लग़ी चेल कहां से बन दी है यह देखेंगे 12345 यहां से देखेंगे 1234567 यह वाली चेल सबसे लग़ी तो यहां पर यह वाली चेल हमने सेलेक्ट कर ली अब क्या देखेंगे कि कहां से अब बागी कि यह तुम्हें इंचेल हो गई अब साइड में जो लगी है वो सब क्या हो गए अब यह देखेंगे तो अब यह देखिए कहां से पास लग रहा है नाम आएक मेरे तो समसे कहां पर नाम आएगा तो और नाम केसे होगा तो होगा फोर एथाइल थ्री में थाइल साथ में कारवन चेम में तो है यह नाम दो जाएगा इसका ठीक है और समझें ऐसे हैं वाकि के हम नहीं यहां पर नहीं लगाए रहे हैं ठीक है इसका नाम क्या होगा तो वन टू थ्री पॉर पाइप फाइप पारवन है तो आएगा पैंट डबल बॉंट है तो आएगा इन नाम हो गया पैंट इन कि अगर दो जगें वांड ऑते डबल बॉंट तो नाम क्या होता पैंट वन और टू डबल बॉंट कहां का लें पासे दबल बॉंट टू पॉंट को भी फंट्रियल गृप के रूप में देखते हैं अब यहां रहेंगे वान तू फ्री फॉर पाइट तो अब डबल और इसे कि तो पैंट है वन टू जाए यह नाम जाए अगर एक ही डबने बॉंड होता तो वन इन लिखते वन लिखते नहीं जाए लेकिन दो है तो दो के लिए और दो नहीं और दो कहां है यह पोजिशन की लिखेंगे एक फर्स्ट कारवन पर एक सेटेंड कारवन पर में चेक तो यह जाए लग पैंड वन टू डाई टी होते तो वन टू अगर यहां का भी होता तो वन टू थ्री ट्राई भी है ठीक है अब आते हैं जो हमने फंक्शनल गुर्प और दूसरे पड़े उनके उनका भी यूज करते हैं ऐसे हैं तो अब इसका नाम क्या होगा तो फर्स्ट कारवन पर लगा है तो यह तो यहीं आएगा चार कारवन है चार कारवन के लिगे क्या लिखते हैं इसमें क्या लगा और इसको एड़ करके एड़ करके पहले आप नेचेन का नाम बताईए और उसमें जो लास्त में आगर एड़ करके जोड़ दीजिए इसका नाम क्या हो जाएगा अगर यहां पर भी ओएच लगा होता तो अब नाम क्या होता वन टू वन कॉमा टू डैस ठीक है चार गारवन है ऐसे लेकर ब्यूत वन कॉमा टू डै और ब्यूत वन टू डै और गूते रहे लिए जूते ना तो गूते वन टू डै और यह पर लेते हैं इसका नाम क्या होगा अब इसमें टोटल कार्वन कितने हैं तो हो जाएगा प्रॉप प्रॉपेन होता है अब इसमें खॉइक एसिट लग जा तो यह ता रहे और दोड़ देंगे तो हो जाएगा प्रॉपेनॉइक एसे हैं ठीक है और इस तरह होता सी यह प्रॉप लगा है एड़ी हाय लगा है तो इसका नाम क्यादा चार्वार्वन का है तो व्यूटेन व्यूटेन होता और अल लगाना है इसमें व्यूटेन अल तो हो जाएगा जी इंटाटर के अल लगा देंगे तो हो जाएगा व्यूटेन लगा ठीक है तो इस तरह नाम हो गया आज का और देंगें अगर ऐसे क्लोरिंग हेलो जैन गुरूप लगे हैं तो सबसे पास से यहीं से लगें तो यहीं से दिर्टी शुरू करेंगे तो अब क्या होगा वन तू डाई क्लोरू पास है प्रेंटें ठीक है वन तू डाई क्लोरू प्रेंटें क्लोरिंग तांका लगें पर्स्ट पर और सेटेंट और देखिए अगर ऐसे होता सी एस थ्री ओ सी टू एच पास है या ऐसे कर देंटें सी एस तू अगर ऐसे रखा है तो क्या होगा हमने क्या बताया था अब यह कुन सा हो गया इधर अधर में क्या करते हैं य। तो यंदी आपसी किसके साथ तुबएगा उस साइड़ की चेन के साथ जिसमें कम पारवर वो तो इधर कम पारवन है इधर जादा है तो यह में चेन के साथ आएगा और यह अपशी कसा आएगा आप यह हो जाएगा नाम इसका में फॉक्सी इथेन और अगर यहां पर यह उता तो यहां पर इतने ही कार्गन यहां है तो आप जाएगा इसका नाम एथाक्सी इथेन ठीक है और अगर जाना कार्बन होते हैं ऐसे हो तो जाएगा इतने ही प्रोपेन इसके साथ लगाना है जिस साथ में कम कार्बन वाली चेन को उसके साथ तो इत्रोक्सी यानि ऑक्सी जोड़ना है और ज्यादा कार्बन वाले पूरा नाम लिख देना है अब देखिए यह अब इसका नाम लिखना है तो देखना है तो देखना है तो यह हो गया है की टून है किदर चे पास पढ़ है इधर से तो फोर पर आ रहा है इधर से वन टू थी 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 पर आ रहा है वन टू थी फोर 506 अब इसका नाम लिखना है तो नाम कैसे आएगा अब यह जोटे कर्व़न की चेन है तो चेता लूम के आएगा हैट सेन सब्सक्राइब है अब का ऑक्सिद कहा है कि कुण कहा है तो यहां पर आएगा थिरी है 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 जिन थिरी ओ ठीक है और अगर यह ऐसे होता इतना होता तो होता है तो है अब यहां पर तो दोनों तरफ कार्वन होते ही है तो यह हो जाएगा अब कार्वन भी ती तरह की चेन होती है फर्स्ट डिग्री सेकंड डिग्री थर्ड डिग्री फर्स्ट डिग्री होती है जिसमें कार्वन के साथ एक कार्वन जोड़ा हूँ है सेकंड डिग्री होती है कार्वन के साथ दो कार्वन जोड़े है यह तर कार्वन चेन है और थर्ड डिग्री वो होती है कि कार्वन के साथ तीनों तरफ कार्वन जोड़े है तो यह हो गया थर्ड डिग्री है ठीक है? यह आइसो बोलेंगे यह नहीं को बोलेंगे इसको बोलेंगे आइसो और यह जैसे यह है आपको तो इसका नाम क्या हो जाएगा आइसो तो आइसो पेंटेन और वड़ जाथा आइसो हैक्सेन और अगर यह है तो यह जाएगा नियो पेंटेन यह प्रेंटेन यह भी कभी कभी पूछ लिया जाता है इसलिए बता दिया है क्योंकि आइसी आइडी में देने ही रखा है आपके लिए फिर भी कुछ एक्स्टर नोलेज लिए आपको बता दिया है तो इतनी बात समझ में आई होगी इतना केलियर हुआ होगा अब आप कमेंट करके मुझे बताइए कि कि एंसी आइडी में जो दे रखा है और यहां जो पड़ा है किसमें ज्यादा समय में आए कमेंट जरूर करिए फ्रेंट्स के साथ शेयर करिए और हमारी वीडियों को शेयर करिए अपने फ्रेंट्स के साथ और सब्सक्राइब करना ना बुलें और फ्रेंट्स को भी कहें सब्सक्राइब करें कमेंट करोगे पूछन पूछोगे आंसर मिलेगा कि कंफर्म मिलेगा अच्छा मिलेगा और नॉलिज बढ़ेगी हंडेट परसंट पूछिये मिस्स याकरके वीडियो को मैं कमेंट करें तब भी पूछिये मैं आंसर दो मैं बच्छों के लिए हर समय तयार रहता हूं जब भी मैं कमेंट आपका पढ़ोंगा आपके बारे में चुशता हूं और उसका आंसर देता हूं तो खुश रही है बच्चों आपका नॉमन्प्लेचर का जितने भी रेलेटेट कॉश्चन होंगे वह हो जाएंगे इसके लावा चलते चलते एक और फाइनल तर्च बोड बहें कई वार कुछ लिया जाता है कि जैसे यह दे दिया सीटू है एक सैवन कि या सी थ्री एजेट अब यह बताईए इसमें पॉवेलेंट बदाने लिए सबसे पहले क्या करेंगे इनका इस प्रेक्चर बढ़ाएं यह बन दिया इस प्रेक्चर अब पोवेलेंट बदाने हैं इसमें जितने भी सिंगल बॉन्ड है सबको काम कर दो सबसे पहले स्ट्रेक्चर बनाईए इसमें अगर पूछा है सी फोर एक प्रेक्चर ने पॉवेलेंट बॉन्ड है तो आप इसका सबसे पहले स्ट्रेक्चर बनाईए अब शाने पॉनी की लिजित वह वाइन टू ट्री फोर फार सेट सेवन एट नाइट एन लेवन तो इसमें त्वल्ड को एलेट वाण होगे यह बोर्ड में अक्सर पूछा जाता है इसको नहीं बोर्ड आए ठीक है बच्चों गुट नाइट बहुत रात हो गई है बहुत रात में वीडियो बना रहा हू थाए बना नाइट बाता है बना पहरा हम आएट बना वीडियो नाइट छूद डिल गईैने नाइट बना गुट रहा हुत राता है रहाँ राता है पहा है